ऐसा माहौल कभी बना ही नहीं था। अब की बार तो Congress की ही सरकार आएगी और Congress ही आएगी दोबारा, यहाँ पे राज भी Congress का ही आएगा।
कुछ विकास हुआ है Congress सरकार द्वारा। सभी को सभी को राहत दी गई है और आगे भी उम्मीद है कि वो देते रहेंगे। तो हम दोबारा ये चाहते हैं कि अशोक जी गहलोत जी रिपीट करके सरकार बनाएं।
झूठ बोलता है मोदी जी और करता है जो गहलोत करता है।
सिलेंडर कर दिया पाँच सौ का, इलाज कर दिया पच्चीस लाख रुपए तक का, है, पेंशन कर दिया फ्री, फ्री है जब पच्चीस तक का लाख का जो इलाज फ्री हो रहा है।
फ्री इलाज,
और रसोई घर हो गया है, हजार रुपया पेंशन कर रखी और एक किट दे रहा गरीब आदमी को खाने के लिए किट दे रहा।
Real Express में आप सबका बहुत स्वागत है। इस वक्त हम मौजूद हैं राजस्थान के खेतड़ी विधानसभा में और यहाँ के लोगों से जानने की कोशिश करेंगे कि यहाँ के लोग अगले विधानसभा चुनाव में किस पर भरोसा जताएंगे। क्या एक बार फिर से अशोक गहलोत की वापसी होगी या एक बार फिर यहाँ के लोग बदलाव चाहते हैं? क्या क्या चाहते हैं आप लोग?
हम दोबारा से Congress की सरकार को रिटर्न चाहते हैं, फिर से, क्योंकि Congress ने हमारे लिए यानी कि जो भी कुछ किया है अभी गरीब लोगों के लिए भी, यानी कि सभी तबके के लिए अभी तक ये काम करती आ रही है।
फिर से चाहते हैं? क्यों आखिर? तो अशोक गहलोत की जो सरकार है पिछले पांच साल से क्या क्या अच्छे काम किए जिसके बिना आप दोबारा चुनना चाह रहे हैं?
इन्होंने जैसे कि गरीबों के लिए पेंशन की सुविधा की है, यानी कि बीमारी वगैरह के लिए चिरंजीवी योजना की व्यवस्था की है और इंदिरा रसोई वगैरह है और ये जैसे गेहूं या राशन वगैरह किट वगैरह अभी मिल रहा है, यानी गरीब यानी जो, और पेंशन में बढ़ोतरी की है।
तो भाजपा वाले तो कह रहे हैं कि बहुत नाकाम और निकम्मी सरकार है।
अब ये तो देखो एक दूसरे के प्रति हर पार्टी बोलती है, Congress भी बोलती है, बीजेपी भी बोलती है, तो देखो चुनावी मुद्दा चलते रहते हैं।
पांच साल मुख्यमंत्री रहने के बाद भी अशोक गहलोत को आप चुन रहे हैं, आखिर क्या खूबियां उनके अंदर, क्यों चुन रहे हैं?
भाई हमारे लिए तो जो कार काम हो रहे हैं ना, जो विकास हो रहा है हमारी नज़रों में अच्छा हो रहा है, इस वजह से हम दोबारा चुन रहे हैं।
पांच सालों में अशोक गहलोत ने विकास के कुछ कार्य किए हैं?
सब कुछ किया जी, सब कुछ किया।
क्या किया? कुछ दो चार काम बताएं आप।
बिजली 200 यूनिट फ्री कर दी, चिरंजीव चला दी, बीमारी में सब फ्री कर दिया, रोडों का काम कर दिया, पानी का कर दिया।
रोडों का काम हो गया है
बिल्कुल, ये आप देख लो, करीब करीब हो रहा है काम।
पांच सालों में विकास हुआ है मध्य यहाँ पर?
बहुत कुछ विकास हुआ है Congress सरकार द्वारा। सभी को सभी को राहत दी गई है और आगे भी उम्मीद है कि वो देते रहेंगे। तो हम दोबारा ये चाहते हैं कि अशोक जी गहलोत जी रिपीट करके सरकार बनाएं।
दोबारा फिर से अशोक गहलोत की सरकार बननी चाहिए?
बननी चाहिए।
क्यों बननी चाहिए?
इसलिए बननी चाहिए क्योंकि इस गरीब तबके को इन्होंने बहुत ऊंचा लेकर के अच्छी तरीके से गरीब लोगों की तरफ ध्यान दिया।
भाजपा वाले कहते हैं कि ये तो आपस में ही लड़ रहे हैं, सचिन पायलट हो या अशोक गहलोत हो।
इनका तो देखो ऐसा है, एक दूसरे के ऊपर आरोप आरोप लगाना होता है, लेकिन क्या है सबसे बड़ी मेन बात ये होती है दोनों मिलके रह रहे हैं और दोनों मिलके ही चुनाव लड़ रहे हैं।
कहाँ मिलके रह रहे हैं? पिछली बार सबने देखा क्या हुआ था आप कह रहे हैं।
नहीं, ये तो देखो ऐसा है, राजनीति क्या चलती रहती है, तो उल्टा उलट पुलट सब जगह होता ही है। लेकिन क्या होता है कि कई ऐसे चमचे ऐसे हालात इंसान होते हैं ना, वो उड़ाने वाली सोच बात रखते हैं और कुछ भी नहीं है।
इस बार मोदी जी कह रहे हैं मोदी के नाम पे वोटिंग होगी राजस्थान में।
नहीं, मोदी जी के नाम से तो क्या, हम तो हमारे गहलोत जी के नाम से वोट देंगे।
गहलोत जी के नाम पे वोट देंगे।
भैया गहलोत जी के नाम, गहलोत जी की बहुत अच्छी खूबी है, गरीबों की बहुत हेल्प की है इन्होंने, इसका जैसा तो कोई नेता भी नहीं है।
तो गहलोत जी की क्या खूबी है? कुछ अच्छे काम बताएं। पर्चा लीक का बड़ा मामला आ रहा है, यहाँ पे लोग नाराज हैं कि बच्चों को पर्चा जो लीक हो गया था स्कूल का।
ये तो देखो ऐसा है, इस बारे में हम कुछ नहीं बोल सकते हैं। प्लस गवर्नमेंट ने जो भी किया है ना, इनके राज Congress के अलावा दूसरे ने ये वर्किंग किया है और बदनाम कर दिया Congress को।
नहीं, क्यों नहीं बोल सकते आप? अच्छा, यानी जो लीक लीक हुआ था या दूसरे ने किया था?
हाँ, अभी उसका मालूमात नहीं है, उसका ताल पतरा चल रही चालू है।
किसने किया था? कब? आप तो चुनाव आ गया, आप क्या आप चुनाव के बाद क्या खुले?
वो ये चुनाव के बाद में खुल जाएगा सबका पातरा।
चुनाव से पहले खुलना चाहिए। अशोक गहलोत का हाथ है।
Ashok Gahlot जी अपनी जगह नंबर वन, आज सीएम के लायक है अशोक गहलोत या
अच्छा, नंबर वन है और कोई नहीं।
अशोक गहलोत जी।
अशोक गहलोत जी, क्या आप मानते हैं? चाचा ये बताएं आप, अगला मुख्यमंत्री कौन होगा राजस्थान का?
अगला मुख्यमंत्री तो Congress का ही होगा। वैसे तो गहलोत जी ने जो काम किए हैं शायद ही आज किसी किसी भी मुख्यमंत्री ने नहीं किए।
पांच साल से यहाँ पे गहलोत जी की सरकार है, क्या आप उनके कामों से संतुष्ट हैं?
बहुत राजी है, बहुत पूरी पब्लिक राजी है, बहुत राजी है।
पूरी पब्लिक राजी है।
हाँ, पूरी पब्लिक। इसलिए मैं वाइस चेयरमैन हूँ और पार्षद हूँ पैंतीस साल से। बाकी हम यहाँ हमारी जनता जो है ना,
आप पार्षद है पैंतीस साल से यहाँ पे,
हाँ पार्षद हूँ नगर पालिका अभी हाँ, आपकी बार सरकार की तरफ से हो।
अभी आप पार्षद पार्षद हैं। अच्छा अच्छा,
हाँ, बाकी कोई कमी नहीं है ऐसी सरकार
नहीं, विकास कौन से ऐसे विकास काम हुए जिनकी बुनियाद पर दोबारा फिर उनको चुना जाए?
यार भाई साहब वो खाने को नमक दे रहे हैं, थैली दे रहे हैं, सब चीज उसमें आ रही है छोटी बात।
ये तो मोदी जी भी दे रहे हैं, पांच किलो राशन फ्री में दे रहे हैं।
नहीं नहीं, अभी पाँच किलो मोदी जी ने बंद कर दिया, सिर्फ गहलोत का ही आ रहा है पाँच किलो गेहूं भी।
यानी ये जो पांच किलो राशन आ रहा है गहलोत का आ रहा है।
गहलोत का रहा है, मोदी जी दे रहा था जब दस किलो मिलता था हमको, वो बंद हो गया, सिर्फ पाँच किलो गहलोत का ही आता है।
मोदी जी कह रहे हैं कि इस बार राजस्थान मेरे नाम पर वोटिंग करेगा, यानी मोदी को वोट देगा।
नहीं नहीं नहीं, मोदी के नाम पे दूर भागेंगे लोग भाग।
क्यों दूर भागेंगे? सबसे लोकप्रिय नेता है।
ये ये कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं किया उसने आज तक, जो भी काम करता है झूठ बोल के करता है,
अरे इतना दुनिया भर में जो है डंका बज रहा है भारत का।
सब झूठ बोलता है मोदी जी और करता है जो गहलोत करता है। गहलोत ने जो काम किया है, और सचिन पायलट युवक है, बहुत अच्छी मतलब उसके भी भाषण है, भीड़ होती है।
तो सचिन पायलट और अशोक गहलोत के बीच में अंदर खाने क्या चल रहा है? तो
अब वो तो देखो अंदर की बात तो हम क्या बता सकते हैं, इतने बड़े नेता नहीं है।
हाँ,
बाकी काम Congress का बहुत अच्छा नहीं नहीं कोई मनमुटाव नहीं है, खूब अच्छी तरह से चुनाव लड़ रहे हैं, खूब बढ़िया काम हो रहे हैं।
तो एक साथ दोनों लड़ रहे हैं चुनाव, कहीं मनमुटाव तो नहीं है?
और सीट यहाँ झुंझुनू से सातों सीट आई Congress की। झुंझुनू ज़िले के अंदर जो सात है, सातों की सातों आएँगे। क्यों आएँगे? विकास के नाम पर आएँगे। बहुत काम किया है, बहुत।
तो क्या विकास के काम ऐसे हुए जो आप कह रहे हैं?
अजी विकास का काम है एक तो कहाँ से वो कितनी दूर से डॉक्टर जितेंद्र ने पानी लेके आया यहाँ, कॉलेज भी आया है, बड़े बड़े काम किए, बिजली का बड़ा पावर हाउस लिया है।
लेकिन राजस्थान के बारे में कहा जाता है कि पाँच साल में बदलाव हो जाता है, तो क्या इस बार बदलाव नहीं होगा?
अब की बार बदलाव नहीं होगा, ऐसा माहौल कभी बना ही नहीं था। अब की बार तो Congress की ही सरकार आएगी और Congress ही आएगी दोबारा, यहाँ पे राज भी Congress का ही आएगा। क्यों आएगा कि मतलब इन्होंने अच्छा काम किया है, अच्छा ही तो अच्छा ही होती है। जब ऐसे गरीब आदमियों के पेट भर रहे हैं, छोटी बात थोड़ी होती है ये, बहुत बड़ी बात होती है। पच्चीस लाख रुपए का इलाज, ये छोटी बात है। अब मैं जो है, मेरा बाईपास हुआ हुआ है, बाल गले हुए हैं, मेरी टांग टूटी हुई है, कुल्ले की टांग टूटी हुई है, सब उसी से करवाया मैंने। नहीं मैं मैं तो मर जाता क्योंकि मैं हाँ सब सरकारी खर्चे पे, एक पैसा मेरा नहीं लगा।
सब सरकारी खर्चे पे हुआ है,
तो ऐसे बताओ, ऐसे बढ़िया काम कर रहे हैं, उस, वो तो नालायक ही है जो इसको सरकार को भगाएँगे।
यानी जो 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 अशोक गहलोत कोर्ट नहीं देगा वो नालायक है।
<laughs> ये नहीं, मैं तो ये कहता हूँ कि Congress को वोट देना चाहिए क्योंकि इसने अच्छे काम कर रखे हैं, पच्चीस लाख मायने रखते हैं इलाज के लिए है। अब मैं जो मैं, मैं मेरे को मेरे को एक रुपये मेरा नहीं लगा, मेरा बाईपास हुआ, मेरे मतलब जो है बाल डले और मेरा जो कुल्ले की हड्डी टूटी है, मेरा एक रुपया नहीं लगा, सब पच्चीस लाख में होता है।
आपको आपको कितना दिया इलाज के लिए? यानी अशोक गहलोत वापसी कर रहे हैं,
बाप से आना ही चाहिए, कर रहे नहीं है, आना ही चाहिए।
नहीं क्यों आना चाहिए?
ये ये छोटी बात है क्या उनका विकास?
यानी आप आपका अगर इलाज करवा दिया तो इसका मतलब पूरा प्रदेश थोड़ी वोट देगा।
नहीं नहीं, पूरे पूरी पब्लिक करती है, सब पब्लिक करते हैं, मेरा ही नहीं है। जिसी से पूछता हूँ ना, कल मेरा एक दोस्त है, उसके दोनों गोडे बदले हैं, तो वो बोला भाई साहब भला हो गहलोत का, क्यों? बोला मेरे दोनों गोडे बदल दिए, मेरा एक पैसा नहीं लगा। तो ये छोटी बात है कि मेरा दोस्त था, अभी कल ही मिल के आया उससे मैं। तो अच्छे काम को तो अच्छा ही बोलेंगे ना लोग।
इस अगली सरकार किसकी होगी?
Congress की होगी।
Congress की। क्यों Congress की होगी?
Congress काम अच्छा किया है, सब कुछ किया है।
क्या क्या काम किया आप? आप पांच काम बताएं, पांच काम बताएं।
गैस सिलेंडर कर दिया पाँच सौ का, इलाज कर दिया पच्चीस लाख रुपए तक का है, आप पेंशन कर दिया फ्री फ्री है जब पच्चीस तक का लाख का जो इलाज फ्री हो रहा है।
हाँ, फ्री इलाज,
और रसोई घर हो गया है, हज़ार रुपया पेंशन कर रखी और एक किट दे रहा गरीब आदमी को खाने के लिए किट दे रहा है। फिर हाँ पहले से पहले से पहले से और दो सौ यूनिट बिजली की फ्री कर रखी।
ये सब चुनाव से पहले है या पहले से? पहले से। कहा जा रहा है कि राजस्थान में हर पांच साल में बदलाव हो जाता है, क्या इस बार बदलाव नहीं होगा?
नहीं चाहिए बदलाव, बदलाव होगा भी नहीं, नहीं होगा।
नहीं होगा, यानी अशोक गहलोत ही चाहिए।
हाँ Ashok Gahlot चाहिए।